बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम students, hope you all are fine. Dear students, open your SST book on page number page number 10. Lesson आज हम न्यू लेसन स्टार्ट करेंगे स्टूडेंट्स। I hope so आप लोगों ने होमवर्क किया होगा जो कल मैंने आपको दिया था। मैंने आपको होमवर्क पेज नंबर 9 पे दिया था, ठीक है। आप लोगों को ये एक्टिविटी दी थी कि आप लोगों ने ये एक्टिविटी खुद करनी है। Find the names of find the names of games shown in the pictures, ये आप लोगों ने किया होगा, ठीक है। और स्टूडेंट साथ में मैंने आप लोगों के लिए कुछ क्वेश्चंस दिए थे कि आप लोगों ने ये याद करने हैं। क्वेश्चन नंबर 1 था write two rules that that we should follow while playing. Question number second है what is your favourite game, ये आप लोगों ने किया होगा, ठीक है। अच्छा, तो अब हम आते हैं अपने लेसन नंबर 4 की तरफ। Lesson name is keeping clean. इस लेसन में हाँ आज हम सफाई के बारे में जानेंगे, ठीक है, कि कैसे हमने अपने आप को, अपने घर को और अपने स्कूल को, इन अपने स्ट्रीट को कैसे हमने साफ रखना है, ठीक है। चलिए तो स्टूडेंट स्टार्ट करते हैं। रीड एंड शेयर की तरफ देखिए। प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व अलैहि वसल्लम said cleanliness is half of the faith. Cleanliness is half of the faith, सही मुस्लिम की ये हदीस है, ठीक है। अच्छा, तो आप लोगों ने आप लोगों को आप लोगों को हदीस की समझ आई होगी। फिर से सुने। प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम said cleanliness is half of faith, सफाई निस्फ ईमान है, ठीक। हदीस का तर्जुमा मैं आपको बता रही हूँ, ठीक है। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सफाई क्या है, निस्फ ईमान है, ठीक है। तो अगर हम अपने आप को साफ रखेंगे, ठीक है, तो इससे क्या होगा, एक तो ये होगा कि हम बहुत सारी बीमारियों से बच जाएंगे, ठीक है। अगर हम हैंड्स वॉश करेंगे, हैंड्स वॉश करेंगे, फेस वॉश करेंगे, टाइम पे वज़ू करेंगे, नमाज़ पढ़ेंगे, तो इससे क्या होगा, हमारा जो पूरी बॉडी है वो क्लीन होगी और हम डिफरेंट बीमारियों से बच जाएंगे। जैसे कि आजकल के ये कोरोना की वायरस चल रही है, ठीक है। तो आप लोगों ने करना क्या है, आप लोगों ने हैंड्स को प्रॉपर तरीके से वॉश करना है और साथ में अपने फेस को। और जब भी आप लोग बाहर जाओ तो सबसे पहले आप लोग जब घर पे आ जाए तो आप लोगों ने करना क्या है, आप लोगों ने हैंड्स वॉश करने हैं, हैंड्स वॉश करने हैं और साथ में अपना फेस वॉश करना है। 20 मिनट्स तक आप लोगों ने हैंड्स वॉश करते रहना है सोप के साथ, ठीक है। चलिए तो स्टूडेंट्स अब हम आते हैं अपने लेसन की तरफ। Look at your books. Adil and his friends are playing in the park. It's getting dark and and time to go home. When Adil gets home, his mother says, wash your hands with soap and water. जैसे कि मैंने भी आपको बताया कि आप लोगों ने क्या करना है, अगर खेलना है तो खेलने के बाद आप लोगों ने सोप एंड वाटर के साथ हैंड्स वॉश करने हैं, ठीक है। इससे क्या होगा, इसमें इससे जितने भी हमारे हैंड्स पे जर्म्स होंगे, डर्ट होंगे, वो क्या हो जाएगी, वो रिमूव हो जाएंगी, वो ख़त्म हो जाएगी, ठीक है।
Adil says mother why do why do I have to wash my hand अब आदिल अपनी मम्मा से क्या कह रहे why do I wash my hand mother says there is a lot of dirt on on your hands उसकी मम्मा ने कहा कि आपके हाथों पे बहुत ज़्यादा डर्ट है जर्म्स होंगे, ठीक है? तो इसलिए हमें क्या करना चाहिए? हमें हैंड्स वॉश करना चाहिए। अगर हम हैंड्स वॉश नहीं करेंगे तो ये डर्ट हमारे हमारे मुंह के ज़रिए हमारे स्टमक में चले जाएंगे और हमें डिफरेंट टाइप की बीमारियां लग सकती है, लग जाएंगी, ठीक है? Adil looks at Adil looks at his hand and says yes I got dirt on my hands Adil ने अपने हाथों को देखा और कहा yes I got dirt on my hand मेरे हाथों पे डर्ट है। I must wash them मैं इसे ज़रूर क्या करूँगा? I must wash them मैं इसे ज़रूर साफ करूँगा। He washes his hand with soap and water ठीक है? आदिल ने क्या किया? उन्होंने सोप एंड वाटर के साथ अपने हैंड्स क्या किए? वॉश किए and dry them with a towel और उनको ड्राई किया टॉवल के साथ। अच्छा तो स्टूडेंट्स चले आप लोग मुझे बताएं do you wash your hands with soap and water yes good we all are washes hands with soap and water. Adil always keep keeps himself clean that makes him healthy and fit. Adil हमेशा क्या करता है? वो अपने हैंड्स वॉश करता है, क्लीन रखता है अपने हैंड्स को। It's make him healthy and fit. अगर हम इसी तरह अपने हैंड्स वॉश करेंगे, अपने जब भी आप लोग बाहर खेले, घर आते हुए अपने हैंड्स वॉश करेंगे तो हम कैसे रहेंगे? हम हेल्दी एंड फिट रहेंगे। अच्छा तो स्टूडेंट I hope so आप लोगों को इसका इस की समझ आई होंगी। Now thank you class, अल्लाह हाफिज़।